आप सभी से दिल से अनुरोध है कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। वीडियो को जितना हो सके अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे वीडियो को लाइक करें और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करें। हम आपके लिए रोज़ इतनी मेहनत करते हैं तो आपको हमें सपोर्ट करना चाहिए। अगर आप अपने दादा दादी और मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं। यूनिफाइड PensionScheme क्या है, जिसका हो रहा भयानक विरोध? वाजपेयी जी लाए थे एनपीएस, मोदी ले आए यूपीएस, अब बवाल। केंद्रीय भारतीय ट्रेड यूनियन सीटू ने 24 अगस्त 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा स्वीकृत एकीकृत पेंशन योजना यूपीएस की निंदा की है। सूचनाजी न्यूज़, भिलाई। शनिवार को मोदी सरकार ने यूनिफाइड PensionScheme को मंजूरी दी। दो दिन भी नहीं गुजरा कि इसका पोस्टमार्टम होना शुरू हो गया है। इसके खिलाफ आवाज उठ गई है। इसको कर्मचारी विरोधी बताया जा रहा है। ओल्ड PensionScheme की बहाली की मांग की जा रही है। सीटू ने एकीकृत पेंशन योजना यूनिफाइड PensionScheme की निंदा की है। कर्मचारियों को धोखा देने का एक और संदिग्ध हताश प्रयास बता दिया है। वहीं पुरानी पेंशन योजना की बहाली का आग्रह किया है। सीटू के राष्ट्रीय महासचिव तपन सेन का कहना है कि सीआईटीयू यूपीएस की निंदा करती है और केंद्र सरकार से गैरअंशदायी परिभाषित सुनिश्चित पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने का आग्रह करती है। सीआईटीयू ओपीएस की बहाली के लिए सरकारी कर्मचारियों के संघर्ष को पूरा समर्थन देने का आह्वान करती है। केंद्रीय भारतीय trade union CITU, central Indian trade union CITU ने 24 अगस्त 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा स्वीकृत एकीकृत पेंशन योजना यूपीएस की निंदा की है, जो सरकारी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना के उनके पूर्ण अधिकार से वंचित करने का एक और संदिग्ध हताश प्रयास है, जिसे ओपीएस के रूप में जाना जाता है। सीटू ने पुरानी पेंशन योजना की बहाली का आग्रह किया। वाजपेयी जी लाए थे एनपीएस, मोदी लाए यूपीएस। पुरानी पेंशन योजना ओल्ड PensionScheme गैरअंशदायी थी और केंद्रीय सिविल सेवा नियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसार अब 2021 में निश्चित पेंशन मौजूद थी। अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार ने 1 जनवरी 2004 से भर्ती किए गए लोगों के लिए एक कार्यकारी आदेश के माध्यम से 2004 में गुप्त रूप से राष्ट्रीय पेंशन योजना एनपीएस शुरू की थी।
ओपीएस की बहाली के लिए केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारियों और केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने उस दिन से इसका विरोध किया और ओपीएस की बहाली के लिए इसके खिलाफ संघर्ष की राह पर चल पड़े। फरवरी 2014 में अधिसूचित पेंशन फंड विनियामक और विकास प्राधिकरण अधिनियम 2013 ने एनपीएस के लिए वैधानिक आधार सक्षम किया। केंद्रीय ट्रेड यूनियनों और फेडरेशनों का संघर्ष। पुरानी पेंशन योजना ओपीएस, ओल्ड PensionScheme की बहाली के लिए सरकारी कर्मचारियों द्वारा किए गए अभूतपूर्व संघर्ष और केंद्रीय ट्रेड यूनियनों और फेडरेशनों के संयुक्त मंच द्वारा ऐसे संघर्षों को दिए गए पूरे दिल से समर्थन ने अहंकारी भाजपा शासन को एनपीएस से चिपके रहने के अपने अहंकारी रुख से हटने के लिए मजबूर किया। लेकिन तथाकथित यूपीएस के नाम पर इसके द्वारा पेश किया गया पैकेज सरकारी कर्मचारियों को पेंशन के कारण उनके वैध बकाये से वंचित करने की उसी भ्रामक चाल को दर्शाता है। राज्य सरकारों के ऐसे सभी अनुरोधों को खारिज कर चुके। तपन सेन ने कहा कि कई राज्य सरकारें भी ओपीएस में वापस आ गईं और पीएफआरडीए में राज्य सरकार के कर्मचारियों के योगदान के अपने हिस्से को अपने राज्य सरकारों को वापस करने का आग्रह कर रही थी। मोदी सरकार ने राज्य सरकारों के ऐसे सभी अनुरोधों को खारिज कर दिया था जो ओपीएस में वापस आ गए थे। कर्मचारियों और ट्रेड यूनियनों के अथक संघर्षों से इसका मुकाबला किया गया। इसलिए मोदी के नेतृत्व वाली एनडीए गठबंधन सरकार द्वारा भ्रामक यूपीएस का यह संदिग्ध प्रयास किया गया। एनपीएस में संशोधनों का अध्ययन करने के लिए वित्त सचिव टीवी सोमनाथन समिति की सिफारिशों का उपयोग यूपीएस के इस हताश प्रयास के लिए किया जाता है। एनपीएस और संक्षिप्त ओपीएस के कॉकटेल को केंद्रीय कैबिनेट द्वारा मंजूरी दी जाती है। सरकार सट्टेबाज क्रोनी कैपिटल। सीटू के राष्ट्रीय महासचिव ने कहा, मोदी के नेतृत्व वाली एनडी सरकार सट्टेबाज क्रोनी कैपिटल के हितों की रक्षा के अपने नव उदारवादी प्रयास के साथ इस यूपीएस को कुछ संशोधन के साथ लेकर आई है, जिसमें सरकार की ओर से चार दशमलव पाँच परसेंट का अतिरिक्त योगदान है, ताकि एनपीएस के तहत 31 जुलाई 2024 तक कुल निन्यानवे लाख सतहत्तर हजार एक सौ पैंसठ कर्मचारियों की प्रबंधन के तहत परिसंपत्ति एयूएम कहे जाने वाले दस लाख तिरपन हजार आठ सौ पचास करोड़ रुपए के पेंशन फंड को शेयर बाजार में निवेश किया जा सके। आंध्र प्रदेश सरकार लाई थी गारंटीड PensionScheme. पढ़िए डिटेल।
पिछली आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने एनपीएस के स्थान पर यूपीएस के समान या उससे कुछ बेहतर योजना का प्रस्ताव रखा था, जिसे गारंटीड PensionScheme जीपीएस के नाम पर दिया गया था। निर्धारित योगदान के साथ न्यूनतम 10 वर्षों की सेवा के लिए अंतिम प्राप्त वेतन का 50 परसेंट पेंशन के रूप में दिया जाएगा और 40 परसेंट वार्षिकी खरीदी जाएगी। आंध्र प्रदेश के सभी राज्य सरकार के कर्मचारियों ने सही ढंग से खारिज कर दिया था। अब केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, एनपीएस एनपीएस में कुछ संशोधनों के साथ ऐसी ही कम लाभकारी योजना लेकर आई है, जिसे अधिकांश कर्मचारियों द्वारा अस्वीकार कर दिया जाना चाहिए। और ओपीएस ओपीएस से कम कुछ भी नहीं दिए जाने की मांग की जानी चाहिए। यूपीएस कर्मचारियों द्वारा 10 परसेंट अंशदान की निरंतरता पर आधारित है, जिसमें सरकार का अंशदान वर्तमान 14 परसेंट से बढ़कर 18.5 परसेंट हो गया है, जबकि एनपीएस में ग्राहक 60 परसेंट ले सकता है और उसे 40 परसेंट वार्षिकी में निवेश करना होता है और पेंशन प्राप्त करनी होती है। यूपीएस के तहत पूरी पेंशन राशि सरकार को देनी होगी। इसके बदले में सरकार कर्मचारी के वेतन का 10 परसेंट देगी, यानी सेवा के प्रत्येक छह महीने के लिए मूल वेतन और डीए। 25 साल की पूरी सेवा के लिए कर्मचारी को पाँच महीने का वेतन मिलेगा और 10 साल की सेवा के लिए ग्रेच्युटी के अलावा सेवानिवृत्ति पर दो महीने का वेतन लाभ के रूप में मिलेगा। यूपीएस में कर्मचारी को 25 वर्ष की सेवा पूरी करने के साथ 60 वर्ष की आयु में सामान्य सेवानिवृत्ति पर 12 महीने के औसत मूल वेतन का 50 परसेंट पेंशन के रूप में मिलेगा, जो 1 अप्रैल 2025 से प्रभावी है, यानी 31 मार्च 2025 को सेवानिवृत्त होने वालों के लिए, लेकिन इससे पहले सेवानिवृत्त होने वालों पर लागू नहीं है। ओपीएस में 10 साल की सेवा के लिए अंतिम महीने के वेतन का 50 परसेंट पेंशन है और 20 साल की सेवा के बाद स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के लिए कर्मचारी को वेतन का 50 परसेंट पेंशन के रूप में मिलता है। 25 साल से कम सेवा वाले कर्मचारियों को यूपीएस में आनुपातिक रूप से कम पेंशन मिलेगी। 20 साल की सेवा वाले कर्मचारी को पेंशन के रूप में 12 महीने के औसत मूल वेतन का केवल 40 परसेंट मिलेगा। 10 साल की सेवा के लिए कर्मचारियों को पेंशन के रूप में औसत मूल वेतन का केवल 20 परसेंट मिलेगा।
25 साल से कम से 10 साल तक के लिए आनुपातिक पेंशन के मामले में सरकार द्वारा न्यूनतम दस हजार रुपये पेंशन का प्रस्ताव है, जबकि ओपीएस में न्यूनतम पेंशन नौ हजार रुपये प्लस डीए है, जो 1 अप्रैल 2025 को सत्तावन परसेंट यानी पाँच हजार एक सौ तीस रुपये होगी। इसलिए 1 अप्रैल 2025 को न्यूनतम पेंशन चौदह हजार एक सौ तीस रुपये होगी। इसलिए प्रस्तावित दस हजार रुपये की पेंशन ओपीएस की आधी है। सेवानिवृत्ति के समय 10 साल से कम सेवा के लिए कर्मचारी किसी भी पेंशन के लिए पात्र नहीं है। यूपीएस के तहत पारिवारिक पेंशन पेंशन का 60 परसेंट है, यानी 50 परसेंट का 60 परसेंट। इसका मतलब है कि सेवानिवृत्ति के समय 25 साल की सेवा के लिए अंतिम वेतन का 30 परसेंट। दस हजार रुपये की न्यूनतम पेंशन वाले कर्मचारी के लिए यह इसका 60 परसेंट होगा, यानी छह हजार रुपये। एक शून्य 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 रुपये की न्यूनतम पेंशन, मिनिमम पेंशन, केवल सेवानिवृत्ति पर लागू होती है, पारिवारिक पेंशन पर नहीं। लेकिन ओपीएस के तहत अगर पेंशन भोगी रिटायरमेंट के सात साल से पहले या सड़सठ साल की उम्र से पहले मर जाता है तो पारिवारिक पेंशन अंतिम वेतन का 50 परसेंट है। उसके बाद पारिवारिक पेंशन अंतिम वेतन का 30 परसेंट होगी। 1 अप्रैल 2025 तक न्यूनतम पेंशन चौदह हजार एक सौ तीस रुपये होगी। लेकिन यूपीएस में न्यूनतम पारिवारिक पेंशन केवल छह हजार रुपये होगी। पारिवारिक पेंशन पर क्या है प्रावधान? सेवारत कर्मचारियों, एम्प्लॉई के मामले में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर सुनिश्चित पेंशन या न्यूनतम पेंशन या पारिवारिक पेंशन को डीएडीआर दिया जाएगा। क्या वे 1 अप्रैल 2025 से एक नया आधार सूचकांक शुरू करेंगे या वे सेवारत और ओपीएस पेंशन भोगियों के लिए समान प्रतिशत डीएडीआर देंगे? यह अभी तक स्पष्ट नहीं किया गया है। ओपीएस ओपीएस में यदि पेंशन भोगी, पेंशनर या पारिवारिक पेंशन भोगी 80 वर्ष की आयु पूरी कर लेता है तो 20 परसेंट, पचासी वर्ष के लिए 30 परसेंट, नब्बे वर्ष के लिए 40 परसेंट, पचानवे वर्ष के लिए 50 परसेंट और 100 वर्ष के लिए 100 परसेंट अतिरिक्त पेंशन दी जाती है। यूपीएस में यह अतिरिक्त पेंशन उपलब्ध नहीं है। ओपीएस में पेंशन पारिवारिक पेंशन न्यूनतम पेंशन में वेतन आयोग लागू होने पर संशोधन किया जाता है, जबकि यूपीएस में ऐसा कोई आश्वासन नहीं है। पेंशन का कम्यूटेशन यानी ओपीएस में उपलब्ध 40 परसेंट पेंशन की अग्रिम निकासी यूपीएस में उपलब्ध नहीं है।
जिन कर्मचारियों की मृत्यु हो जाती है या वे एनपीएस में सभी वर्गों के अयोग्य हो जाते हैं, उनके लिए ओपीएस पहले से ही लागू है। कर्मचारी यूपीएस या एनपीएस में से कोई भी चुन सकते हैं। एक बार चुनने के बाद अंतिम विकल्प होगा। यूपीएस में और भी कई कमियां हो सकती हैं, जो यूपीएस के पूर्ण पाठ के अधिसूचित होने के बाद पता चल सकती हैं।